तो आज की रेसिपी में हम बनाएँगे शकरकंदी की मीठी पूड़ी, जिसको हम पुए भी बोलते हैं। तो यहाँ पर मैंने चार से पाँच शकरकंदी को कुकर में बॉईल होने के लिए रख दिया है। सात से आठ सीटी में ये अच्छे से पककर तैयार हो जाएगी। अब चेक कर लेते हैं कि शकरकंदी अच्छे से पक गई है या नहीं। इनको अच्छे से छील कर मैश कर लेंगे। गरम गरम ही हम इसको छीलेंगे ताकि इसमें हम जो चीनी ऐड कर रहे हैं वो अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाए। यहाँ पर मैंने आधा कप चीनी यूज़ की है। अगर आपकी शकरकंदी मीठी है तो इसमें आप थोड़ी क्वांटिटी में चीनी यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर मेरी शकरकंदी है, उसमें बिल्कुल भी मिठास नहीं थी, इसलिए यहाँ पर मैंने आधा कप चीनी का इस्तेमाल किया है। बहुत ही अच्छी तरीके से इसको अच्छे से मैश करते जाएँगे और शुगर जो हमने डाल रखी है वो अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाएगी। अब इसमें हम दो कप आटा ऐड करेंगे। गेहूँ का आटा यहाँ पे हम ले रहे हैं। अब इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। इसका हम परफेक्ट डो तैयार करेंगे, लेकिन उससे पहले यहाँ पर हमने करीब एक कटोरी या फिर एक कप गर्म दूध डाला है। अब इसमें हम बिना पानी के एक आटा आटा इसका गूँथ लेंगे। यहाँ पर बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं होगा। एक कटोरी दूध में ही आटा अच्छे तरीके से गूँथ कर तैयार हो जाएगा। ये देखिए हमारा डो बिल्कुल अच्छे तरीके से बनकर तैयार हो गया है। झटपट ये बन जाते हैं। अब इसको हम छोटे छोटे शेप में बेल लेंगे। इसको हमने थोड़ा मोटा रखना है, ज़्यादा पतला नहीं करना है। इसी तरीके से हम सभी आटे के अच्छे से इसकी पूड़ी टाइप में बना लेंगे, लेकिन इसको थोड़ा छोटे छोटे शेप में ही रखेंगे। अब इसको हम अच्छे से मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। फ्लेम बहुत कम रखनी है ताकि अच्छे तरीके से फ्राई हो जाए और ये देखिए कितने अच्छे तरीके से फूल भी रहे हैं। अच्छे से इनको अब लाइट ब्राउन होने तक हम फ्राई कर लेंगे। ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं और जैसे ही जैसे ये थोड़े ठंडे हो जाएँगे, वैसे ही इनमें क्रिस्पीनेस आ जाएगी। शुगर ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसमें गुड़ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। ये देखिए दोनों साइड से अच्छे से भुन गया है, अच्छे से फ्राई हो गया है, इसमें लाइट ब्राउन कलर भी आ गया है। ये देखिए कितने ज़्यादा सॉफ्ट हैं। ये बहुत ही ज़्यादा ही सॉफ्ट होते हैं खाने में, बट ऊपर से थोड़े क्रिस्पी हो जाते हैं ठंडे होने के बाद। गरम-गरम थोड़े सॉफ्ट रहेंगे। इनको चटपटे आलू के साथ और कोई भी खट्टी मीठी सब्जी के साथ ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छी लगती है। और स्पाइसी से आलू के साथ या फिर अचार के साथ तो और भी ज़्यादा अच्छा लगता है।